हाई गाईज, वेलकम बैक तु माई चैनल, कैसे हैं आप सब लोग, मैं हूँ अनुछाबरा, आज की रेसिपी है मलाई टोस्ट, यह बहुत ही टेस्टी और हल्दी स्नायक है, बच्चों को भी काफी अच्छा लगता है, इसे आप जहरपट से बना सकते हैं, और उनके लंच सब कर सकते हैं, या शाम की चाई के साथ भी सब कर सकते हैं, तो आईए इसकी रेसिपी स्टार्ट करते हैं, अलदी से बन जाने वाले टोस्ट के लिए हमें चाहिए एक कैपसिकम, एक अनियन, और घर की निकली हुई 2 टेवल स्पून मलाई ले रही हूं, अगर आपके पास मलाई नहीं हो, तो आप अमुल क्रीम जो मार्केट में मिलती है, वो भी यूज कर सकते हैं, सिबसे पहले अनियन और कैपसिकम को मैं चॉपर में ही चॉप कर रही हूं, आप चाहें तो इसे हाथ से भी बारिक बारिक काट सकते हैं, बट ये चॉपर में काफी अच्छी पर करूंगी, और अब मैं इसमें मलाई डाल रही हूं, एक टेबल स्पून सूजी अड़ कर रही हूं, इसमें फ्रेंड्स ये भूनी हुई सूजी है, आप सूजी को भून कर ही इसमें डालें, तब ही इन तोस्ट में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, एक तीस्पून और हाफ तीस्पून रेड चिली पाउडर है, इनने अच्छे से मिक्स कर लूँगी, सूजी को भून के डालने से इन तोस्ट में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, और खुश्बू भी बहुत अच्छी आती है, इस वक्त अगर आपको मलाई कम लग रही हो, तो आप इसम मलाई और डाल सकते हैं, यह मिक्स्टर बिल्कुल भी ड्राइ नहीं होना चाहिए, आज मैं ब्राउन ब्रेड यूज कर रही हूँ, आप चाहें तो वाइट ब्रेड भी यूज कर सकते हैं, यह आटा ब्रेड है, इसके उपर मैं इस मिक्स्टर को अच्छे से स्प्रेड कर अगर यह मिक्स्टर ड्राइ होगा तो यह ब्रेड के उपर अच्छे से स्टिक नहीं हो पाएगा, इसलिए आप मेक्शूर करें कि इसके अंदर अच्छे से मलाई हो, जो कि वेज़िटेबल को बाइंड करें और इस ब्रेड के उपर इजीली स्प्रेड हो जाए, यह देखी एक स्लाइस रेडी है, मैं एक और स्लाइस पर यह मिक्स्टर लगा लेती हूँ, अब सारे स्लाइस पर एक साथ यह मिक्स्टर ना लगाएं, क्योंकि मलाई में मॉश्चर होता है उससे यह ब्रेड को सौगी कर देगा, और जब हम इसे पकाएंगे तो यह तूट जाएंगे, इसलिए बेटर है कि पहले आप एक स्लाइस पर इसे स्प्रेड कर लें, जब तक वो सिकेगा, तब तक आप दूसरी ब्रेड पर इसे स्प्रेड कर लें, देखे बिलकुल इसी तरह से, आज मैं इसे एक छोटे नॉनस्टिक तवे पर बना रही हूँ, मेरे पास आपके पास जो भी घर में नॉनस्टिक तवा अवे लेबल हो, आप उसके उपर भी इसे बना सकते हैं, हाफ टीस्पून ओयल डाल कर और इसे अपसाइड डाउन स्लाइस को मैंने रख दिया है, और हलके हातों से प्रेस किया है, ताकि जो मिक्शर है वो इजी ली इसके काऊंगी, आप इसे तेज आँच पर नहीं पकाएं शुरू में, थोड़ा सा ओयल दूसरे साइड भी स्प्रिंकल करके, एक मिनट के बाद मैं इसे टर्न करूंगी, आप इसे साइड से चेक कर सकते हैं, हलका सा जब गोल्डन ब्राउन हो जाए तभी आप इसी टर्न कीजि पर शुरू में आप फ्लेम को लो ही रखें, दूसरे तरफ से भी थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, उसके बाद मैं हम इसे फिर से टर्न करेंगे, यह देखिए यह इस तरफ से भी बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो गया है, और दूसरे तरफ से और आदा मिनट सेखने के बाद, यह टोस बिल्कुल रेडी है, यह बहुत ही टेस्टी बनता है, उपर की लेयर इसकी कुरकुरी होती है, क्योंकि हमने सूजी भून कर डाली थी, और अंदर से यह ब्रेट काफी सॉफ्ट होती है, क्योंकि मलाई का पूरा अंदर ब्रेड तक चला जाता है, यह मैं आपको एक और बना कर दिखा रही हूं, पनीर भी एड़ कर सकते हैं, इसलिए बच्चों के लिए और भी अच्छा प्रोटीन रेच हो जाएगा, वैसे तो यह टोस्ट काफी फिलिंग भी होते हैं, आप उन्हे लंच बॉक यह खाने में बहुत ही टेस्टी बनते हैं, अगर यह रेसिपी आपको अच्छी लग रही है, तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए, और बेल बटन बबरी क्लिक कीजिए, ताकि आप मेरे आने वाली रेसिपी इस को मिस्त ना कर पाए कि अवारे कि अवारे की बनते हैं, तो एवारे कि आप कीजिए अवारे की लोग रही है, तो प्लीज रही है, तो यह थिए.